चलो, आज एक फिर इंपॉर्टेंट कंसेप्ट करवाता हूँ आप लोगों को। पहले ये क्वेश्चन करके दिखाओ। बेटा, हम लीनियर इनइक्वेशन चैप्टर कर रहे हैं। लीनियर इनइक्वेशन इस चैप्टर में हमने LINEAR INEQUALITIES के बारे में वेवी कर्व पढ़ा। चलो एक क्वेश्चन करके दिखाओ। Five x plus eight by four minus x less than two. जल्दी करो क्वेश्चन को सॉल्व, फास्ट। वेदिका आई है क्या? वेदिका नहीं, मेडिकल वाले सारे चले गए। रिया भी नहीं है, रिया। वेदिका तो है। डन है सबका?
Yes sir.
Very good, done. यार बच्चे आए तो है नहीं, तो क्या काम करवाएँ आप लोगों को। आप ध्यान से देखो, इस क्वेश्चन को करते हैं जो हमने सीखा वेवी कर्व मेथड। सबसे पहले जो स्टेप होता है, shift the constant term to left hand side. अब इसकी सॉल्विंग करते हैं, सिंप्लीफाई, अगला स्टेप सिंप्लीफाई करना। Five x plus eight minus two of four minus x by four minus x less than zero, ठीक है।
इसके बाद ये क्या बनेगा? Five x plus eight minus eight plus two x बन जाएगा। Four minus x less than zero. अब ये तो कट गया। Seven x by four minus x. अब थोड़ी गलती कर सकते हैं बच्चे, क्यों? क्योंकि वो न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर में कॉफिशिएंट ऑफ़ एक्स को पॉजिटिव बनाना भूल जाते हैं। बट जब हमने वेवी कर्व की टेक्निक अप्लाई करनी है तो सबसे पहले न्यूमिनेटर एंड डिनोमिनेटर में कॉफिशिएंट ऑफ़ एक्स पॉजिटिव बनाना ज़रूरी है। तो यहाँ से माइनस को कॉमन निकालना पड़ेगा, तो वो बनेगा seven x by x minus four greater than zero हो जाएगा, माइनस से मल्टीप्लाई कर दिया। यहाँ पे फिर क्रिटिकल पॉइंट्स की मार्किंग होगी, टिक क्रॉस टिक। तो हमारा रीजन कौन सा है? ग्रेटर देन वाला, मतलब ये वाला, ये वाला। Four to infinity open open, minus infinity to zero open open union. क्या ये सबका बन गया?
Yes sir.
Yes sir.
Very good. अगला क्वेश्चन करके दिखाओ। X by x minus five greater than one by two, x by x minus five greater than one by two, solve करो। मुझे ये समझ नहीं आती, जिसके पास वाईफाई है उसको वीडियो ऑन करने में कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए, और खासकर लड़कों तो को तो बिल्कुल भी नहीं। मतलब इतनी शर्म, हद है। ऐसे भी कौन सी नजर लग जानी है यार, मैं जानता ही हूँ सबकी शक्लें कितनी सुंदर हैं। नहीं अभी
Sir done.
Done, very good. जिनको करना चाहिए वो करते नहीं है, जिनको नहीं करना चाहिए वो कर रहे हैं। समझ नहीं आ रही अपने को तो। समीक्षा तुम्हारा हुआ नहीं?
हो गया सर।
हो गया। X by x minus five minus one by two greater than zero, LCM ले लें, two x minus x plus five हो जाएगा, two times x minus five greater than zero हो जाएगा। तो ये बनेगा अपने पास सिंपल सा question, x plus five by x minus five, two का तो क्या ही फर्क पड़ता है, तो एक प्लस का पांच एक माइनस का पांच, टिक क्रॉस टिक, आंसर बनेगा minus infinity to minus five union five to infinity open open. सबका बना? क्या सबको आता है ना
Yes sir.
Sir.
LINEAR INEQUALITIES आता है ना? प्रभजोत मैं आज भेज दूंगा यार तेरे सोल्यूशन, टाइम ही नहीं लगा।
Yes sir.
आ, वो क्या नाम है, रिया, मिस रिया?
Yes sir.
हाँ ठीक है, मुझे लगा मैथमेटिक्स की क्लास तुम्हें याद ही नहीं रहेगी।
नहीं सर, याद है।
याद है? इतनी लेट हो गई,
सर पहले भूल गई थी।
भूल गई थी। ठीक है, वेरी गुड वेरी गुड।
अब।
सर माइनस पांच के साथ ये मनीषा रानी बोल के बताओगी, पर थोड़ा धीरे बोलना। बोलो बोलो।
सर यहाँ पे क्लोज नहीं आएगा।
अ, कोई बात नहीं, मैं चैट बॉक्स भी पढ़ लेता हूँ। सर माइनस फाइव के साथ क्लोज्ड नहीं आएगा? नहीं आएगा। देखो ना, इन इक्वल टू तो डाला ही नहीं हुआ ना, तभी तो बात आती उसकी।
क्लोज।
इक्वालिटी तो है ही नहीं ना यहाँ पे, सिर्फ ग्रेटर देन का सिंबल है, ग्रेटर देन चाहिए। बात समझी ना?
Okay sir, I forgot.
Very good. चलो अब क्वेश्चन करना स्टार्ट करते हैं। चलो क्वेश्चन करो, नेक्स्ट टाइप के क्वेश्चंस लिख लो। नेक्स्ट टाइप, जैसे देखना हम लीनियर इक्वेशन में पढ़ते थे ना, जैसे मान लो a one x plus b one y plus c one equals to zero, इस इक्वेशन के कितने सॉल्यूशन होते हैं जल्दी बताओ। इस इक्वेशन के कितने सॉल्यूशन होते हैं?
इनफाइनाइट।
इनफाइनाइट सॉल्यूशन। गधों, ये एक स्ट्रेट लाइन है ना, this is a straight line.
Yes sir.
अब जब हमने अपना चैप्टर पढ़ा था pair of linear equation in two variables, कुछ चैप्टर पढ़ा था ना ये, तब इस सिस्टम के कितने सॉल्यूशन होते हैं वो डिपेंड करता है सिस्टम के।
Yes sir.
इस सिस्टम का यूनिक सॉल्यूशन भी हो सकता है, इस सिस्टम का नो सॉल्यूशन भी हो सकता है, इस सिस्टम के इनफाइनाइट सॉल्यूशन भी हो सकते हैं। सिस्टम के सॉल्यूशन का मतलब ऐसे सॉल्यूशन जो इसको भी सेटिस्फाई करें और जो इसको भी सेटिस्फाई करें, ऐसी एक्स और वाई की वैल्यूज जो इसको भी अप्लाई हो, इस पे भी अप्लाई हो। बात समझ रहे हो ना? अब ऐसे ही यहाँ पे भी है लीनियर इनइक्वेशंस में, लीनियर इनइक्वेशंस में भी ऐसा ही है। अब आपको कोई बोले इस सिस्टम ऑफ इक्वेशन को सॉल्व करो, three x minus six greater than equals to zero, four x minus ten less than equals to six, इस पूरे सिस्टम को सॉल्व करो और बताओ सॉल्यूशन क्या आएगा सिस्टम का। भाई इसका सॉल्यूशन आपको निकालना आता है, इसका सॉल्यूशन आपको निकालना आता है, दोनों सॉल्यूशंस निकालो, उनका कॉमन पार्ट आंसर होगा। समझ रहे हो ना, जो कॉमन पार्ट होगा वो आंसर होगा, एज सिंपल एज दैट।
बात समझ आ रही है ना? इस सिस्टम का। अब आपसे पूछा इस सिस्टम का सॉल्यूशन क्या होगा? कोई बता सकता है?
No solution.
Sir
no solution आ रहा है।
two two comma four bracket closed दोनों।
Two comma four bracket close क्या बात है, ये सही है। Two comma four bracket close is right answer. देखो कैसे करना है, इसके सॉल्यूशन निकालते हैं। इसके सॉल्यूशन निकाल लेंगे x greater than equals to two, ये बोल रहा है two to infinity closed open. इसके सॉल्यूशन निकालते हैं, ये बोल रहा है four x less than equals to sixteen, x less than equals to four, minus infinity to four, open close. अब अगर किसी को कॉमन पार्ट पता नहीं लगता ना तो एक लाइन लगा लिया करो। इसके सॉल्यूशन है टू टू इन्फिनिटी, दो पे डॉट इन्फिनिटी। इसके सॉल्यूशन है four to infinity, four minus infinity to four, sorry. तो कॉमन पार्ट ध्यान से देखो क्या आ गया, ये तो कॉमन पार्ट है, यही कॉमन पार्ट है ना।
Two comma four. Two comma four.
बात समझ आ रही है? और नॉन मेडिकल वालों को समझ आ रही है जिन्होंने इंजीनियर बनना है शायद।
Yes, sir.
वानी समीक्षा समझ आ रही है
Yes, sir.
बेटा? इनका तो सरजेगा, तुम लोगों का नहीं सरना, ये बहुत बेसिक चैप्टर है। कांसल समझ आ गया?
Yes sir.
क्या बात है, क्या बात है। चलो क्वेश्चन करो। Solve the following system of inequation. 2 into 2x plus 3 minus 10 less than 6 times x minus 2. And दूसरी क्वेश्चन दी हुई है 2x minus 3 by 4 plus 6 greater than equal to 2 plus 4x by 3. अगला क्वेश्चन उमंग समझ आ रहा है बेटा?
Yes, sir.
क्या बात है, वेरी गुड। चलो भाई सॉल्व करो इसको, तीनों क्वेश्चंस को सॉल्व करो। ये पूरा एक सिस्टम है। एक्चुअल में अगर ध्यान से देखो ये भी एक सिस्टम है, थोड़ा ध्यान से देखना पड़ेगा, ये भी एक सिस्टम है। एक्चुअल में दो इक्वेशंस को एक साथ लिख रखा है। पांच मिनट है, जल्दी।
रिया, तुम्हें आता है बेटा ये? रिया, आपको आता है ये?
यस
तुमने पिछली क्लास तो लगाई नहीं, कैसे आता होगा?
सर पहले भी किया था करवाया था।
गोली तो नहीं डाल रही?
No sir.
अच्छा। उमंग, तुम्हें समझ आ रहा है बेटा?
हाँ जी सर।
क्या बात है। ये तुम्हारी फ़ोटो है कि दीदी की फ़ोटो है?
सर उसकी मैं क्यों लगाऊँगी?
नहीं, क्या पता चलता है, अब तो ये तो तुम्हारी भी नहीं लग रही वैसे। कुछ भी कहो उमंग, तुम क्यूट बहुत थी छोटे होते।
Thank you sir.
हो गया बेटा सबका? वानी? वानी क्लास में नहीं है?
हम्म सर।
वानी, तुम ना वीडियो ऑन करो। हो गया, सॉल्व हो गया, आंसर आ गए सबके?
Sir done.
Very good.
चलो करते हैं। अब ध्यान से देखो, पहला क्वेश्चन करते हैं पहले। इस इक्वेशन को सॉल्व करें तो ये बनेगा four x plus six minus ten less than six x minus twelve. बड़े आराम से करना है हमें सॉल्व। अच्छा four x minus six x इधर लिख देता हूँ, लेस देन ये माइनस ट्वेल्व प्लस का टेन माइनस का सिक्स माइनस का टू एक्स लेस देन ये कितना बना? देखना, माइनस अठारह माइनस आठ। ठीक है? अब माइनस से माइनस काटना तो मूर्खता मत करना। यहाँ पे बच्चे गलती करते हैं, माइनस से माइनस काट देते हैं पागलों की तरह। बट काटना तो ठीक है तो साइन भी चेंज हो जाएगा। ये बात सबको क्लियर है ना? एक्चुअल में हमने माइनस वन से मल्टीप्लाई किया बोथ साइड्स तो इनइक्वालिटी रिवर्स हो गई। वो कटिंग नहीं होती होती, वो तो इक्वेशन में क्या होता है कि करते इक्वेशन में भी ऐसे ही है, बट इतने कोई फ़र्क पड़ता नहीं है तो लोग रट्टा मार लेते हैं। बट यहाँ पे अगर आप क्रैम करोगे तो दिक्कत आ जाएगी। ठीक है? तो x greater than four answer आ गया। पर अब सेकंड इक्वेशन का भी निकालना पड़ेगा। इस सिस्टम के सेकंड इक्वेशन का पहले एलसीएम ले लें। Two x minus three plus twenty four by four greater than equals to six plus four x by three. Now cross multiply भी करना पड़ेगा। टू एक्स प्लस इक्कीस इंटू तीन, six plus four x into four. Cross multiply तो कर पा रहे हैं क्योंकि थ्री और फोर पॉजिटिव नंबर है। तो six x plus sixty three greater than equals to twenty four plus sixteen x. तो minus ten x greater than equals to twenty four minus sixty three कितना होता है भाई? जल्दी बताओ।
Thirty nine.
Nine.
Minus का थर्टी नाइन।
Yes
अच्छा तो अब साइन काटेंगे तो इनइक्वालिटी रिवर्स होगी। तो x less than equals to thirty nine by sixteen.
sir वहाँ टेन था।
Ten है, टेन लिख दिया,
टेन हुआ सर।
टेन है सर.
कोई बात नहीं, आप कहते हो टेन लिख देते हैं। अब हम क्या करते हैं, नेट आंसर निकाल लें। ये कह रहा है चार से बड़ा, ये कह रहा है चार से बड़ा। देखो चार पे मैंने गोला डाला है, डॉट नहीं लगाया कि इसको इंक्लूड नहीं करना। और ये कह रहा है 3.9 से छोटा, और 3.9 को भी ले सकते हैं, 3.9 भी ले सकते हैं, उससे छोटा भी। तो क्या नेट आंसर कुछ आएगा? देखो ध्यान से,
No sir.
No solution.
No sir.
No sir.
इसका कोई नेट आंसर आया नहीं। इसका अगर कोई नेट आंसर आया नहीं तो इसका मतलब क्या हो गया? Phi.
No solution.
No solution.
No solution.
No solution को ना ऐसे लिखते हैं आज के बाद, phi no solution, empty set, इसको ऐसे भी बोलते हैं एम्प्टी सेट, एम्प्टी सेट।
ठीक है, अगला क्वेश्चन करें। Let's move on now. Question बोल देना यार, बोलना। चलो देख ही लेते हैं। Four x minus three thirteen. देखो दो तरीके हैं, मतलब मेथड तो सेम ही है, लिखना एक में कम में पड़ता है, एक में लिखना ज्यादा पड़ता है। पहले ज्यादा वाला देख लो क्योंकि उसमें थोड़ा प्रैक्टिकल फील करना ज्यादा इजी होता है। कैसे? अभी तक हमें दो इक्वेशंस को ब्रेक करनी सॉल्व आती हैं, एक इक्वेशन तो यही बन रही है, ये देखो ना, एक इक्वेशन यहाँ से बन रही है, वो क्या है समझ पा रहे हो ना? ये मुंह किस तरफ खुला है, यहाँ पे मुंह किस तरफ खुला है। अब इन दो इक्वेशंस को सॉल्व करो और हमारा सिंपल क्वेश्चन बन गया, हमारा सिस्टम ही बन गया ना। इसका आंसर कैसे निकलेगा? Four x less than equal to sixteen, x less than equal
X is equal to four.
to four. देखो मनीषा रानी समझ आया?
Yes sir.
क्या बात है। अब इसको सॉल्व करते हैं, आ, इसको ऐसे लिख लूं, four x minus three greater than equals to minus eleven. भाई बात तो एक ही है, ऐसे बोल लो माइनस ग्यारह less than equals to four x minus three, जैसे बोल लो four x minus three greater than equals to minus eleven, उलझने वाली तो बात ही नहीं। Four x greater than equals to minus eleven plus three, four x greater than equals to eight, ठीक है ना, माइनस का x greater than equals to minus two, ये बोल रहा है माइनस टू से इन्फिनिटी, क्लोज ओपन। अब देखते हैं कॉमन पार्ट आएगा क्या, माइनस टू से इन्फिनिटी, माइनस टू पे भी डॉट लगाना है, इन्फिनिटी इस तरफ को चल देना है, फोर से माइनस इन्फिनिटी मतलब माइनस इन्फिनिटी से फोर बोलना चाहिए ऐसे। तो नेट कॉमन पार्ट क्या आ गया,
Minus two comma four
Minus two comma four.
Minus Minus two to four, ऐसे बोलना चाहिए इसको,
bracket close.
Yes,
minus two to four. Minus two to four का मतलब क्या है, जितने भी इसमें रियल नंबर हैं, इसमें इन्फानाइट रियल नंबर्स होंगे, वो सारे इसका सोल्यूशन है इस सेट का, इस सिस्टम ऑफ इन इक्वेशन का। इस सिस्टम ऑफ इन इक्वेशन के आंसर क्या है, माइनस दो और चार के बीच में जितने भी नंबर आते हैं रियल लाइन पे, ये इसका प्रैक्टिकल मीनिंग होता है इस सिस्टम ऑफ LINEAR INEQUATION का। क्या ये बात समझ पा रहे हैं सारे बच्चे?
Yes, sir.
क्या बात, वेरी गुड। अगला क्वेश्चन क्या था, minus five less than equals to two minus three x by four less than equals to nine. अब देखना इस, इसी क्वेश्चन को अब मैं देखो ऐसे भी कर सकता हूं पहले मेथड की तरह कि दो इक्वेशंस बना लो, बट हमें ऐसे नहीं करना। मेडिकल वाले ऐसे करें तो सर जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। बट अब हमें कैसे करना है थोड़ा ध्यान से देखना, थोड़ी कलाबाजी।
ध्यान से देखो, अगर मैं सारी तरफ़ चार से मल्टीप्लाई कर दूँ तो कोई फ़र्क पड़ेगा? इक्वेशन में कोई फ़र्क नहीं पड़ना पूरे के पूरे सिस्टम में। पॉजिटिव नंबर है ना तो यहाँ बन गया माइनस ट्वेंटी, यहाँ बन गया टू माइनस थ्री एक्स, यहाँ बन गया छत्तीस। देखो समझ आया इससे ये स्टेप सबको? अब मैं हर जगह minus two minus two minus two कर दूँ, कोई फ़र्क पड़ेगा? कोई फ़र्क नहीं पड़ना। एडिशन और सब्ट्रैक्शन तो कर ही सकते हैं। यहाँ बन गया माइनस बाईस, यहाँ बन गया माइनस का थ्री एक्स, ये कट जाएगा। यहाँ पे बन गया चौंतीस। क्या ये समझ आया? अब जब मैं माइनस तीन से डिवाइड करूँगा तो साइन चेंज होने, माइनस बाईस बटा माइनस तीन, ये लेस देन इक्वल्स टू था तो ग्रेटर देन इक्वल्स टू हो जाएगा। यहाँ पे सिर्फ़ एक्स बच गया। यहाँ पे लेस देन इक्वल्स टू था तो ग्रेटर देन इक्वल्स टू हो जाएगा, minus thirty four by three आ जाएगा। बात समझ रहे हो ना? तो ये तो अब कट गए, ये अपना आंसर क्या आ गया, इसको ऐसे लिख सकते हैं, ध्यान से देखो, ये आंसर बन गया बस। कहते x माइनस चौंतीस बटा तीन से लेके बाईस बटा तीन के बीच में होना चाहिए, क्लोज क्लोज। थोड़ा सोचना पड़ेगा बस इसमें, थोड़ी फील कम है, बट जब आप ऐसे क्वेश्चंस की बहुत प्रैक्टिस कर लोगे तो आपको फील भी आने लगेगी। देख लो, लिख के देखो इसको अच्छे से, बताओ बेटा समझ आ गया? अब आप इसी क्वेश्चन को करके दिखाना, इसी अप्रोच के साथ, इसी क्वेश्चन को, बस लिखने का तरीका ही बदलना है। Minus eleven four x minus three less than equals to thirteen. Check करो क्या सबका आंसर सेम आ रहा है, चेक इट फास्ट.
यस सर वही आएगा।
यही आ गया, आएगा तो मुझे पता है तुम्हारा
Yes sir.
यस सर आ गया मतलब वही वाला साइड चेंज करके।
इससे आ गया।
वेरी गुड, स्टाइल चेंज करके आ गया। ये सही वर्ड यूज किया इसने, स्टाइल।
सर मैंने स्टाइल नहीं बोला सर मैंने बोला कि उसको चेंज करके मतलब नेगेटिव की जगह पॉजिटिव करके।
मतलब क्या नेगेटिव की जगह,
सर मैंने स्टाइल नहीं बोला था।
तो स्टाइल भी कौन सा बुरा शब्द है, स्टाइलिश होना कोई गलत बात थोड़ी है बेटा।
इसको लोग नेगेटिव वे में लेते हैं, बट मुझे तो कोई गलत बात नहीं लगती, जब तक वो एक लिमिट्स में है तो। जब तक हम सबको अपनी अपनी लिमिट्स का पता हो तो हर चीज अच्छी है। ये बात क्लियर हो गई सबको? आगे बढ़े यार,
Yes sir.
Yes sir.
चलो आगे लिखो। Most important part of this chapter, most important part of this chapter, modular function, modulus function, sorry, modulus function, modulus function, इस चैप्टर का heart, modulus function, modulus function, जैसे मॉड एक्स, मॉड एक्स, ये एक बहुत अच्छी मशीन है जो इंजीनियर्स ने बनाई है। देखो क्या है, वैसे मैंने समझाया भी हुआ है थोड़ा थोड़ा, ध्यान से देखना। ये एक ऐसी मशीन है जो नेगेटिव को खा जाती है, नेगेटिव नंबर को पॉजिटिव बना के देना इसका काम है। जैसे ये एक ऐसी मशीन है, देखो माइनस टू आपने डाला, आपने एक्स को माइनस टू डाला तो मशीन क्या करेगी, क्या आंसर देगी?
Two.
Two.
Positive.
Two.
Plus two. अगर आपने आंसर एट डाला तो क्या आंसर देगी?
Plus eight.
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 तो मशीन ये क्या करती है, मॉड्यूलस, जो मॉड्यूलस फंक्शन की मशीन है, नेगेटिव पार्ट को खा जाती है। नेगेटिव साइन को खाना इसका काम है, नेगेटिव साइन को खाना। बात समझ रहे हो ना? जैसे आपने डाला माइनस वन पॉइंट फोर एट, तो आंसर क्या देगी?
One point four eight.
One point four eight.
मान लो आपने डाला माइनस रूट टू, तो आंसर क्या आएगा?
Root two.
Root two.
Root two.
क्या इसका ग्राफ बना के दिखा सकते हो? दो मिनट है, थोड़ा सोचो और फिर बनाओ, थोड़ा सोचो और फिर बनाओ बेटा, सोचो और फिर बनाओ।
Sir done.
और जिसका हो गया है वो ये वाले ग्राफ घर पे ट्राई करे, खासकर जो नॉन मेडिकल स्टूडेंट्स हैं, जो कुछ सीखना चाहते हैं और जो कुछ बनना चाहते हैं नॉन मेडिकल वाले, वो ये करें। अब इसका मतलब ये नहीं है कि मेडिकल वाले ना करें, उनके लिए कंपल्शन नहीं है।
मैथमेटिक्स में सबसे अच्छा पार्ट होता है ग्राफ्स बनाना। समीक्षा बता सकती हो क्या ग्राफ बना?
Yes sir.
तो बताओ, कॉपी में दिखा दो। Very good, absolutely correct. V shape curve बनती है, ये y is equals to x का पार्ट है, ये y is equals to negative of x का पार्ट है। अब डरने की बात नहीं है, ठीक है, कर लेते हैं। ध्यान से देखो, ध्यान से देखना, y is equals to mod x। Machine क्या कर रही है, सिर्फ नेगेटिव को तो खा रही है, माइनस साइन को खा रही है। अगर आप x को हमेशा पॉजिटिव डालोगे तो मशीन का मॉड लगाने का कोई मतलब ही नहीं बनता, मशीन ने कोई काम करना ही नहीं, जैसा नंबर डाला वैसा ही दे दिया, क्योंकि आपने डाला ही पॉजिटिव। तो मैं इसको ब्रेक कर सकता हूं, ये सबसे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है प्लस वन का, ब्रेकिंग ऑफ मॉड्यूलस फंक्शन। तो इस फंक्शन को x ही लिख सकता हूं, पर कब लिख सकता हूं, जब x ये होगा तब, जब x पॉजिटिव होगा तब x ही लिख लो, तो ये function y is equal to x ही है। हाँ, जब x नेगेटिव होगा, जब लेस देन जीरो होगा, तब ये मशीन क्या कर रही है, नेगेटिव को खा रही है ना, ये मशीन नेगेटिव को खा रही है। जैसे आपने डाला माइनस टू, तो मशीन ने क्या दिया, आउटपुट क्या दी,
Two.
टू।
प्लस का टू दिया ना। तो एक्चुअल में अगर हम थोड़ा सा और डीपली सोचें तो मशीन ने नेगेटिव को कैसे खाया, माइनस टू आपने डाला था, मशीन ने एक नेगेटिव और लगा दिया अपनी तरफ से, मशीन ने अपनी तरफ से एक नेगेटिव और लगा दिया बाय मशीन, समझ रहे हो, ताकि हमारी जो नेट आउटपुट है वो टू हो पाए प्लस का। क्या बात समझ आई कि मशीन ने एक नेगेटिव और लगा दिया ताकि नेट आउटपुट प्लस टू हो पाए। तो इसको ऐसे लिख सकता हूं माइनस ऑफ एक्स जब एक्स लेस देन जीरो है। अब जब आप नेगेटिव पुट करोगे, एक मशीन ने नेगेटिव लगा दिया तो नेट आंसर पॉजिटिव ही बनेगा ना। क्या बात समझ आई कि नहीं आई?
Yes sir.
सभी को समझ आई कि नहीं आई बेटा? सभी को सच पूछना, पू-, बोलो और पूछ लो जिसको नहीं आई, जिसको नहीं आई पूछ लो बेटा, आस्क फ्रीली। तो इसका ग्राफ ये बन जाएगा। कहते हैं y इक्वल्स टू एक्स का ग्राफ बनाना है कब, जब x greater than equals to zero है। y equals to minus x का ग्राफ बनाना है कब, जब x लेस देन जीरो है।
क्या बात समझ आई कि नहीं आई? सभी को? सभी को बात समझ आ गई?
Yes sir.
Yes sir.
Very good. अब तुम लोग ये बताओ, अगर मॉड एक्स की वैल्यू 8 है तो एक्स का आंसर क्या आएगा?
प्लस एट या minus eight.
Eight. Plus eight.
Medical वाले गधों, प्लस माइनस एट आएगा।
प्लस माइनस एट।
अब जब आप 8 आंसर डालोगे, x को जब 8 रखोगे तब भी आउटपुट 8 आ जाएगी जो कि ओके है। जब आप x को माइनस एट रखोगे तब भी तो आउटपुट 8 ही आ जाएगी जो कि ओके है, क्योंकि मशीन ने नेगेटिव को तो खा ही जाना है। नहीं समझे?
Yes sir, समझ गए।
Yes sir.
Mod of x minus four six के इक्वल है। Find x, find the values of x, find values of x. Mod of 2x plus 4 is equals to minus of 8. Find values of x. जल्दी करो इंटेलिजेंट बच्चों, जल्दी करो।
Sir
done, very good. Pranjal, इसका आंसर क्या आया?
सर प्लस सिक्स और माइनस सिक्स।
शाबाश शाबाश। तुम ये बताओ मूर्ख लड़की, x को कुछ भी रख लो, क्या उसका मॉड करके कभी नेगेटिव में आ सकता है? Is that possible?
Sir
इसका तो नो सॉल्यूशन बनना है, कोई सॉल्यूशन ही नहीं आएगा। बात समझ रहे हो?
Yes sir.
अच्छा, अब इसमें कैसे सॉल्विंग करेंगे? अब पहला केस तो x माइनस फोर जब सिक्स हो जाए, या फिर x माइनस फोर माइनस का सिक्स हो जाए, तब भी तो हमारी बात ओके हो जाएगी। जब ये x टेन हो जाए तो यहाँ से x माइनस टू हो जाए। चेक करके देख लो, जो तुमने आंसर बोले प्रांजल, वो चेक करके देखो क्या माइनस एट बन रहा है।
नहीं सर, वो किसी भी केस में नहीं बनेगा।
हाँ, क्या पता बन जाए। इंजीनियरिंग में नहीं बनेगा, ठीक है, बाकी फील्ड का हमें पता नहीं। तो ये दो केस
नहीं बनेगा सर मेडिकल में भी।
बेटा कुछ नहीं पता, सब डॉक्टर कहते कुछ हैं, करते कुछ हैं, कुछ नहीं पता। आगे बढ़े,
Yes sir.
क्या समझ आ गया सबको? सारा काम?
सर वहाँ पे हमने माइनस माइनस सिक्स क्यों लिया? एक बार तो हमने सिक्स ले लिया।
हाँ तो बेटा ये वाली टर्म जब माइनस सिक्स हो जाएगी तो उसका मॉड करके तो फिर भी आंसर सिक्स ही आ जाएगा ना तो दो केस बनेंगे।
ओ ओके सर ठीक है।
अच्छा अब जिनको क्रैमिंग करनी है, वो क्रैमिंग के लिए ना लिख लो यहाँ पे, एक बादल सा बनवा के, जैसे हम बनाते हैं जर्नली, कई सब्जेक्ट्स में ऐसे बनते हैं ना बादल। आप समझ ही गए, mod x is equals to a तो x is equals to plus minus a तो रट्टा मार लेना आप, ये ज़्यादा सही रहेगा। बादल सा बना लो, ऐसे ऐसे कर लो, ऐसे ऐसे। मेरे क्लास में काफ़ी बच्चे थे जो ऐसे ऐसे करते होते थे मतलब काफ़ी बच्चियाँ थी जो ऐसे ऐसे करती थी। शायद आपको याद रहे, ठीक है? क्रैम कर लेना इसको। तो ठीक है, आज के लिए यहीं तक करते हैं क्लास में काम, ठीक है? That's all for today class and अच्छे से पढ़ो, और जो नॉन मेडिकल वाले हैं यार, वो अपने तैयारी करो उसकी आईओक्यूएम की, ठीक है? अपने प्रीवियस ईयर प्री आरएमओ के पेपर सॉल्व करो, यही टाइम है बेटा। ये जो सिक्स डेज़ रह गए हैं, अगर दिन रात पढ़ लोगे तो हीरो बनने का चांस है, ठीक है? आप लोगों के पे ऊपर कोई प्रेशर नहीं है, जितना आप कर सकते हो उतना करो, मैक्सिमम से मैक्सिमम एफर्ट मारो अपना। So have a good day, God bless you all,
Thank you sir.
Sir.
Thank you sir.
Thank you.
thank you.